दोस्तों, द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होने के बाद सोवियत यूनियन और अमेरिका सुपर पावर के रूप में उभर के आया था और कोल्ड वॉर समाप्त होने के बाद जब सोवियत यूनियन टूट के बिखर गया तो दुनिया में एकमात्र सुपर पावर बचा अमेरिका। हालाँकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो Indo-Pacific रीजन में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद एक तरीके से अमेरिका का ही दबदबा रहा और संपूर्ण रूप से आप कह सकते हैं कि Indo-Pacific रीजन में बीते पचहत्तर सालों के अंदर सुपर पावर अमेरिका ही रहा। पर अब बताया जा रहा है कि Indo-Pacific रीजन में अमेरिका सोल सुपर पावर या फिर कहे तो सोल पावर नहीं है, बल्कि यहाँ पे एक दूसरे पावर का भी एंट्री हो चुका है। और दोस्तों, इस बात का खुलासा कोई और नहीं बल्कि अमेरिका के एक क्लोज तरीन डिफेंस एलाई ऑस्ट्रेलिया की तरफ़ से किया गया। ऑस्ट्रेलिया के एक थिंक टैंक की तरफ़ से हाल ही में अपने रिपोर्ट में जानकारी दिया गया है कि Indo-Pacific रीजन जो कि ऑस्ट्रेलिया के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, वहाँ पे अमेरिका और अकेला सुपर पावर या फिर कहे तो अकेला दबदबा रखने वाला देश नहीं रहा। यहाँ पे दूसरे देशों का भी एंट्री हो चुका है, जहाँ पे सबसे अधिक चर्चा फ़िलहाल चाइना का किया जा रहा है। हालाँकि दोस्तों, ये कोई ढके छुपी बात नहीं है और इस तरीके का ज़िक्र तो कई बार अमेरिका के भी कई सारे थिंक टैंकों के तरफ़ से किया जा चुका है। पर ऑस्ट्रेलिया के तरफ़ से जिन बातों का खुलासा किया गया वो फ़िलहाल अमेरिका के लिए नहीं बल्कि Indo-Pacific रीजन में रहने वाले लगभग सभी देशों के लिए चिंता का विषय बन सकता है। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के थिंक टैंक की तरफ़ से अपने रिपोर्ट में बताया गया कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से ऑस्ट्रेलिया के ऊपर कई बार नेशनल सिक्योरिटी का चैलेंज आ चुका है, लेकिन फ़िलहाल के कंडीशन में ऑस्ट्रेलिया के जो नेशनल सिक्योरिटी चैलेंज है ये इतना बड़ा है कि इसे डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता। और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से ऑस्ट्रेलिया फ़िलहाल करंट समय में सबसे अधिक चैलेंजों का शिकार है और दोस्तों इसके पीछे मेन कारण है Indo-Pacific रीजन का अनस्टेबल होना। और दोस्तों ये अनस्टेबिलिटी क्रिएट हुआ है चाइना के लिए। वैसे अगर देखा जाए तो सभी देशों को हक है कि वो अपने ताकत को बढ़ाए और अपना फोर्स प्रोजेक्शन करे, लेकिन किसी भी देश को यह हक नहीं कि अपने ताकत के बलबूते पे सभी चीज़ों को कब्जा कर ले और कोई अगर उसके ताकत के आड़े में आता है या उसे अपोज करने का प्रयास करता है तो उसके ऊपर हमला बोल दे। अब दोस्तों चाइना जिस तरीके के ताकत के नशे में चूर है, वो संपूर्ण Indo-Pacific के ऊपर कब्जा करना चाहता है। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि चाइना एक तरीके से संपूर्ण साउथ चाइना सी को अपना रीजन कहता है और international trade even international law को भी नकारता है। दोस्तों चाइना अपने ताकत में इसलिए बढ़ोतरी कर रहा है ताकि इंटरनेशनल ट्रेड रूट के ऊपर कब्जा कर सके और वो दिन भी दूर नहीं जब चाइना इसके लिए ताइवान के ऊपर हमला करे और ताइवान को हथियार ले। हालाँकि दोस्तों अगर ताइवान तक चाइना रुक जाता है तो ये शायद अन्य देशों के लिए चिंता नहीं बढ़ाएगा, लेकिन कई सारे थिंक टैंकों का मानना है कि ताइवान तो केवल मात्र शुरुआत होगा और उसके बाद चाइना का नज़र लगभग उन सभी क्षेत्रों के ऊपर होगा जो चाइना हथिया सके। और इन क्षेत्र में Indo-Pacific रीजन के कई सारे आइलैंड शामिल है और चाइना संपूर्ण Indo-Pacific के ऊपर कब्जा करने के लिए इन आइलैंडों के ऊपर भी हमला बोल सकता है और इन आइलैंडों को भी कब्जा कर सकता है। और दोस्तों ऐसे सिचुएशन में Indo-Pacific रीजन के देश सिक्योर नहीं है, जिनमें जापान से शुरू करके ऑस्ट्रेलिया और इधर भारत से शुरू करके साउथ ईस्ट एशिया के देश तक शामिल है। अब दोस्तों Indo-Pacific के ऊपर चाइना अमेरिका को चैलेंज करने के लिए लगातार अपने नेवल पावर को मज़बूत करते जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक फ़िलहाल संख्या के मामले में चाइना दुनिया का सबसे बड़ा नेवी भी बन चुका है, लेकिन अगर ताकत के मामले में देखा जाए तो अभी भी अमेरिका चाइना से काफ़ी आगे है। चाइना के पास फ़िलहाल दो एक्टिव एयरक्राफ्ट कैरियर है और बताया जा रहा है कि कुछ एयरक्राफ्ट कैरियरों को चाइना कॉन्स्ट्रक्ट कर रहा है तो वहीं पे अमेरिका के पास फ़िलहाल ग्यारह एक्टिव एयरक्राफ्ट कैरियर और कई सारे ऐसे हेलीकॉप्टर कैरियर भी है जो एयरक्राफ्ट कैरियर के जैसा ही बड़ा है और रिपोर्ट के मुताबिक इसका संख्या भी 20 से 25 के आसपास है। अब दोस्तों, इस ताकत को चाइना के द्वारा फ़िलहाल तो काउंटर करना संभव नहीं है, लेकिन जिस तरीके से चाइना अपने फ्यूचर का प्लान को बना रहा है, उससे माना जा रहा है कि आने वाले कुछ सालों के अंदर चाइना अमेरिका को खाली टक्कर नहीं देगा, बल्कि एक तरीके से Indo-Pacific रीजन में काउंटर भी करेगा। और इस प्लान के अंतर्गत चाइना करीबन दस एयरक्राफ्ट कैरियर को बना रहा है, जिनमें से एक बेड़ा तो चाइना के कोस्टल रीजन के सुरक्षा के लिए साउथ चाइना सी के अंदर डिप्लॉय किया जाएगा तो वहीं पे एक बेड़ा ईस्ट चाइना सी में भी रहेगा। चाइना अपने एयरक्राफ्ट कैरियर के स्ट्राइक ग्रुपों को इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन के डीप में भी डिप्लॉय करना चाहता है। मतलब दोस्तों, एक तरीके से आप कह सकते हैं कि Indo-Pacific रीजन को लेके ऑस्ट्रेलिया का जो चिंता है वो ऑस्ट्रेलिया से बढ़ के भारत के लिए है, क्योंकि चाइना जितना पैसिफिक रीजन के दक्षिण में जाना नहीं चाहता है, उससे कई गुना अधिक इंडियन ओशन में आना चाहता है, क्योंकि इंडियन ओशन फ़िलहाल ट्रेड का हब बना हुआ है और दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो भारत चाइना का सबसे बड़ा प्रतिद्वंदी भी बना हुआ है। भारत जिस तरीके से बीते कुछ सालों में चाइना को झटका दिया है, खास करके बिज़नेस और मैन्युफैक्चरिंग के सेक्टर में, और ऊपर से डिप्लोमेटिकली भी भारत की तरफ़ से जिस तरीके से झटका दिया जा रहा है, वो चाइना सहन नहीं कर पा रहा है। और मिलिट्री झटका तो चाइना को साल 2020 में ही मिल चुका था। अब ऐसे में दोस्तों भारत को प्रेशराइज करना चाहता है और इसका प्रयास चाइना लंबे समय से लगा चुका है और स्ट्रिंग ऑफ़ पर्ल्स के नीति को भी आगे बढ़ा चुका है। पर उसमें भी चाइना को सफलता नहीं मिला और भारत के द्वारा एक तरीके से आप कह सकते हैं कि चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को भी ध्वस्त कर दिया गया। पर अगर चाइना एयरक्राफ्ट कैरियर के बहुत बड़े संख्या को बनाने में समर्थ होता है तो ये इंडियन ओशन के अंदर आएगा और भारत के लिए मुश्किल को बढ़ाएगा, खास करके ट्रेड रूट के मामले में। और दोस्तों, ये मुश्किल खाली भारत के लिए नहीं होगा, बल्कि इसके बाद इंडियन ओशन के अंदर जो छोटे छोटे आइलैंड है उसके ऊपर भी चाइना कब्जा करने का प्रयास करता है। और अगर चाइना एक दो आइलैंड के ऊपर कब्जा कर लिया तो संपूर्ण इंडियन ओशन के जो बैलेंस ऑफ़ पावर है वो तो बिगड़ेगा ही। दूसरी तरफ़ आप कह सकते हैं कि इससे पूरा दुनिया का विनाश होने का संभावना भी बढ़ जाएगा, क्योंकि इसके बाद कोई भी देश चाइना की इन हरकतों को झेलेगा नहीं, बल्कि एक बहुत बड़ा और भयंकर लड़ाई शुरू हो जाएगा।